वेल हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को options trading के बारे में बताने वाला हूं और मैं ये भी बताने वाला हूं कि यहाँ कितना कैपिटल रिक्वायरमेंट है, एक्सपायरी कैसे होता है, सेगमेंट कैसे एक्टिवेट करा सकते हैं, इंडिया में कितने परसेंट लोग option trading करते हैं और कितने परसेंट लोग यहाँ प्रॉफिटेबल होते हैं, कितने परसेंट लोग यहाँ अपना मनी लूज करते हैं, option trading हमको किस में करना चाहिए, nifty 50, bank nifty, क्या स्टॉक पे हमको option trading करना चाहिए, ये सारे सवालों का जवाब इस वीडियो पे आप लोगों को मिलने वाला है। तो ये वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है, तो वीडियो पे आप लोगों को अंत तक बने रहना है। अगर आप लोग वीडियो पे अंत तक बने रहेंगे तो आप लोग option trading सीख जाएंगे, कैपिटल कितना रिक्वायरमेंट है, एक्सपायरी कब होता है, ये सारा कुछ आप लोग समझ जाएंगे। ओके, तो चलिए हम बिना किसी देरी के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन यही आता है कि options trading kya hota hai. ओके, तो ऑप्शंस बेसिकली डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आता है। ओके, यहाँ जो आप सौदा लगाते हैं वो प्राइस पे अपना सौदा लगाते हैं, ठीक है, प्राइस पे आप अपना सौदा लगाते हैं। अगर प्राइस अगर आपके डायरेक्शन में आता है तो आपको प्रॉफिट होता है, प्राइस अगर आपके डायरेक्शन में नहीं आता तो आपको लॉस होता है। इसके पीछे कोई भी कंपनी या कोई भी बिजनेस नहीं है। यहाँ आपको सिंपल अपना सौदा लगाना होता है प्राइस पे। तो ऑप्शंस को बेसिकली प्राइस बेस्ड मार्केट भी कहा जाता है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है, यहाँ कैपिटल कितना रिक्वायरमेंट है। तो ऑप्शंस पे जो है मिनिमम जो कैपिटल आपका रिक्वायरमेंट है वो 500 रुपीज, ठीक है, और मैक्सिमम आपके पास जितना भी पैसा है आप option trading कर सकते हैं। अगर आपके पास 1 CR है, 100 CR है तो भी आप अच्छे से option trading कर सकते हैं, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन ये आता है कि हमारा ऑप्शंस पे एक्सपायरी कब होता है। ओके, तो आपका nifty 50 पे एक्सपायरी जो होता है वो होता है थर्सडे को। ओके, आपका bank nifty और आपका फिन निफ्टी, ठीक है, आपका bank nifty और आपका फिन निफ्टी का एक्सपायरी जो होता है वो वेडनेसडे को होता है, ठीक है। और आपका सेंसेक्स का एक्सपायरी जो होता है वो होता है आपका फ्राइडे को। ओके, एक्सपायरी के दिन आपके सारे कॉन्ट्रैक्ट जीरो हो जाते हैं, उसके बाद हमारा नेक्स्ट डे अलग कॉन्ट्रैक्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। एफएनओ पे हमको ट्रेड करना है, उसके पहले आपको अपना सेगमेंट एक्टिवेट कराना पड़ता है। जैसे कि आपके पास एक डीमैट अकाउंट होगा जिस पे आप option trading करना चाहते हैं और आप अपना एफएनओ एक्टिवेट नहीं कराएं तो आपको अपना सेगमेंट एक्टिवेट कराना होगा। आपको सेगमेंट एक्टिवेट कराने के लिए अपना 6 महीने का बैंक स्टेटमेंट ऐड करना होता है अपने ऐप पे, फिर आपके ऐप से आप option trading कर सकते हैं।
इंडिया पे कितने परसेंट लोग options trading करते हैं? तो इंडिया पे लगभग लगभग 60% लोग options trading करते हैं गाइस। ओके, तो बड़ा जो पैसा है वो ऑप्शंस पे है, क्योंकि ज्यादातर जो प्लेयर है वो ऑप्शंस पे ही ट्रेड करते हैं। अगला क्वेश्चन ये आता है कि कितने परसेंट ट्रेडर यहाँ अपना मनी लूज करते हैं और कितने परसेंट ट्रेडर यहाँ अपना प्रॉफिट बनाते हैं। तो मैं आपको बता दूं 90 टू 95% ट्रेडर यहाँ अपना मनी लूज करते हैं एंड 5% ट्रेडर यहाँ से अपना पैसा बनाते हैं। ठीक है, अब एक क्वेश्चन ये भी आता है कि किसमें options trading करना चाहिए, nifty 50 या bank nifty पे या स्टॉक्स पे। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं इंडिया पे मोस्टली जो लोग हैं वो nifty 50 और bank nifty पे ही options trading करते हैं। ठीक है, nifty 50 पे आपका एक लॉट जो आता है वो आपका आता है 50 क्वांटिटी का, एंड bank nifty पे आपका एक लॉट आता है वो आता है 15 क्वांटिटी का। अब हम ये देख लेते हैं कि ऑप्शंस में प्रॉफिट एंड लॉस कैसे होता है गाइस। ठीक है, तो मान करके चलते हैं आप कोई भी प्रीमियम पे ट्रेड कर रहे हैं जिसका वैल्यू है हंड्रेड रुपीज। ठीक है, आप bank nifty पे ट्रेड कर रहे हैं और मैंने जैसे कि आपको बताया कि bank nifty पे एक लॉट कितने क्वांटिटी का आता है, 15 क्वांटिटी का आता है। ठीक है, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो कैपिटल जो ब्लॉक होगा वो 1500 का कैपिटल ब्लॉक होगा। और मैं आपको एक चीज और बता दूं, ऑप्शंस पे आपका जो रिस्क का होता है वो लिमिटेड होता है, क्योंकि आपको पता है ये प्रीमियम ज्यादा से ज्यादा कितना नीचे गिर सकता है, ये प्रीमियम ज्यादा से ज्यादा आपका जीरो हो सकता है। तो ये पैसा ज्यादा से ज्यादा कितना नीचे गिर सकता है, ये पैसा ज्यादा से ज्यादा जीरो हो सकता है। इसलिए ऑप्शंस पे जो रिस्क होता है हमारा वो लिमिटेड होता है। ठीक है, अब हमको यहां प्रॉफिट कैसे होगा, रिस्क का तो मैंने बता दिया कि ज्यादा से ज्यादा आपको यहां से कितने का लॉस होगा, आपको 1500 का लॉस होगा, क्योंकि आप यहां एक लॉट बाय किए थे। अगर दो लॉट बाय करते 3000 का होता। तो यहां जो लॉस होता है या प्रॉफिट होता है वो आपके क्वांटिटी के हिसाब से होता है। ठीक है, तो ये तो हो गया गाइस आपका लॉस का बात। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट किस टाइप से होता है। तो सिंपल सा फंड है, आपको सिंपल सा ये पता चल गया होगा कि ये प्राइस जितना ज्यादा नीचे गिरेगा उतना ज्यादा हमको लॉस होगा, तो ये प्राइस जितना ज्यादा ऊपर जाएगा उतना ज्यादा हमको प्रॉफिट होगा। अगर ये प्राइस जो है 500 के रेंज पर चले गया तो आपको कितने पॉइंट का प्रॉफिट होगा, आपको 400 पॉइंट का प्रॉफिट होगा। ओके, और आपने कितना क्वांटिटी बाय किया था, आपने 15 क्वांटिटी बाय किया था, तो कितने का आपको प्रॉफिट हो जाएगा, 15 चौक 60, आपको 6000 का प्रॉफिट हो जाएगा। आपका रिस्क कितना था, आपका रिस्क था 1500 का, और आपका प्रॉफिट कितना हो गया, 6000 का। ओके, तो ऑप्शंस पे आप अनलिमिटेड पैसा भी बना सकते हैं और आप अनलिमिटेड मनी भी लूज कर सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा केयरफुली ट्रेड करना है। और कुछ भी क्वेरी हो गई तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिएगा, मैं आप लोगों को थोड़ा सा और इजी तरीके से ऑप्शंस को सिखाने की कोशिश करूंगा। ओके, तो आज के वीडियो पे बस इतना ही गाइस, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी, और भी मैं ऑप्शन से रिलेटेड वीडियोस लाऊंगा। ओके, चलिए बाय बाय, टेक केयर।